Good morning everybody. ISCA की शॉर्टकट सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं और Auditing of Information System का एक नया सवाल डिस्कस करते हैं जिसका नाम है objectives of audit trail. Normally audit के सब्जेक्ट में आपको ये पढ़ाया गया कि ऑडिट ट्रेल का मतलब होता है ऑडिट करना स्टेप बाय स्टेप, शुरुआत से लेकर एंड तक ऑडिट करना, इसको ऑडिट ट्रेल कहते हैं। इसमें कोई नई इन्फॉर्मेशन है ही नहीं है। इनफैक्ट बंदा जब भी ऑडिट करेगा शुरुआत से लेकर एंड तक ही करेगा। चलिए छोड़िए सारी बात, हम फिलहाल ऑडिट ट्रेल को पढ़ने नहीं बैठे हैं। हमें सिंपल ये समझना है कि ऑडिट ट्रेल का ऑब्जेक्टिव क्या है। ये उम्मीद करा जाता है कि ऑडिट ट्रेल के बारे में आपको अच्छे तरीके से ज्ञान है। स्टोरी कुछ हमारी इस प्रकार से है कि सीआईडी वाले ने क्या करा, चोर के निशान को ढूंढा। चोर के निशान को ढूँढने का मतलब यहाँ पे क्या, डिटेक्ट करा और हजारों चोरों में से पर्टिकुलरली उस चोर को फाइंड आउट कर लिया जिसको हमने क्या नाम दिया, अकाउंटेबल का नाम यहाँ पे दे दिया है। तो सीआईडी वाले ने पहले क्या करा, डिटेक्ट करा, फिर क्या करा, मल्टीपल चोरों में से उस पर्टिकुलर चोर को पकड़ लिया यानी अकाउंटेबल कर दिया और उससे उसको मजबूर करके क्या करा, जितने भी इवेंट्स थे उन सबका रिकंस्ट्रक्शन कर दिया। यानी चोरी करने के बाद जो जो सामान उसने चुराया उससे बरामद करा गया, उससे वापस लिया गया। इसको हमने रिकंस्ट्रक्शन का नाम यहाँ पे दिया हुआ है। तो कहानी बड़ी सिंप्लीफाइड सी है, कहानी बड़ी छोटी सी है कि सीआईडी वाले ने पहले क्या करा, चोर के निशान को डिटेक्ट करा, फिर उसको अकाउंटेबल करा और साथ में रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इवेंट्स को करने का प्रयास करा, यानी जो जो चोर ने चुराया था वो सारा वसूल करने की कोशिश करी गई। तो ये तीन टेक्निकल पॉइंट्स हमारे पास। पहला पॉइंट है डिटेक्शन, दूसरा पॉइंट हमारे पास आ रहा है अकाउंटेबिलिटी और तीसरा पॉइंट हमारे पास आ रहा है रिकंस्ट्रक्शन ऑफ एन इवेंट। ठीक है जी। तो ऑडिट ट्रेल अपने में क्या होता है, बेसिकली ऑडिट ट्रेल अपने में एक तरह से लॉग होता है हमारे पास, हिसाब किताब होता है जो कि कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा मेंटेन करा जाता है। इनफैक्ट जब हम मैनुअल सिस्टम से काम करते हैं तो काम करने का तरीका डिफरेंट होता है, जब आप IT का इस्तेमाल करते हैं तो काम करने का डिफरेंट तरीका होता है। तो अगर मैं ऑडिट ट्रेल की बात करूंगा IT के संपर्क में, तो वहां पर हम लॉग फाइल को रेफर करते हैं जिसको ऑडिट की भाषा में ट्रांजैक्शन लॉग फाइल कहते हैं। और उस लॉग फाइल को जब मैं स्टडी करूंगा तो जो भी अनऑथराइज एक्सेस है, जिन जिन लोगों ने अनऑथराइज एक्सेस कर रखा है उन सबको हम डिटेक्ट करने का प्रयास करेंगे। फिर मल्टीपल चोरों में से, मल्टीपल ट्रांजैक्शन में से इलीगल ट्रांजैक्शंस को पता लगाने का प्रयास करेंगे और फिर साथ ही साथ इवेंट्स को हम दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट करने का बात करेंगे। तो ये हमारे पास सारी की सारी इंफॉर्मेशन है, सारी की सारी जानकारी इस प्रोसेस के बारे में। और किसी तरह की अगर कोई समस्या आती है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए और अगर आप चाहते हैं इन्फॉर्मेशन आपको राइट टाइम पे मिले तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much. आज के लिए इतना ही।